जीवन यात्रा। ये पाठ महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखा है। उन्होंने अपने जीवन के बारे में लिखा है कि किस तरह से कठिनाइयों से उन्होंने पढ़ा और आगे उनकी किस तरह से तरक्की हो गई। वे कहते हैं कि मैं एक देहाती का पुत्र था और जिनका मासिक वेतन महीने का जो तनख्वाह थी वो दस रुपये थी। वो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी मदरसे में थोड़ी सी उर्दू और घर में थोड़ी संस्कृत पढ़कर तेरह वर्ष की अवस्था में छत्तीस मील दूर रायबरेली के जिला स्कूल में अंग्रेजी पढ़ने चले गए। जब वो वहाँ जा रहे थे तो आटा दाल पीठ पर लाद कर ले जाते थे और दो आनी फीस महीने देते थे। उन्हें खाना बनाना नहीं आता था, इसलिए वो क्या करते थे, दाल में आटे की टिक्की बनाकर उसमें डाल देते, जब वो पक जाती तो उसी से वो अपना पेट भर लेते थे। उस समय अंग्रेज़ों का शासन था, इसलिए अंग्रेजी संस्कृत भाषा जो थी वो अछूत जैसी मानी जाती थी। लोग या तो अंग्रेजी पढ़ते थे या तो फारसी। अब महावीर जी भी क्या करें, उन्होंने फारसी और अंग्रेजी पढ़कर किसी तरह अपना समय काटा। एक साल अजमेर में पंद्रह रुपये महीने की नौकरी करके पिता के पास वो मुंबई पहुँच गए, जहाँ तार का काम सीखकर जीआईपी रेलवे में पचास रुपये महीने पर वो तार बाबू का काम करने लगे। वो कहते हैं, बचपन में मेरी प्रवृत्ति सुशिक्षित जनों की संगत करें, यानी कि वो बचपन से ही पढ़े लिखे लोगों का साथ करते थे। उनके जीवन के मुख्य चार उद्देश्य थे: वक्त की पाबंदी, रिश्वत न लेना, अपना काम ईमानदारी से करना, ज्ञान वृद्धि के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहना। पहले सिद्धांत, तीन सिद्धांत तो उनके अनुकूल आचरण करने से सहज ही पूरे हो जाते थे, लेकिन चौथे के लिए उन्हें थोड़ा कठिनाई उठानी पड़ती थी कि हमेशा उन्हें पढ़े लिखे लोगों का साथ कैसे मिले। वो जब तार विभाग में नौकरी करते थे तो उन्होंने टिकट बाबू, माल बाबू, स्टेशन मास्टर, रेल की पटरी बिछाने सभी काम उन्होंने सीख लिया। और इससे क्या होता था कि अफसरों की नज़र उन पे पड़ती, उनकी तरक्की पे तरक्की होती गई। और ये सब चीज़ सीखने में भी जो उनके ज्ञान की लालसा थी उनके अंदर, वो किसी तरह से पूरी होती रह गई। लेकिन आगे उनका जो मासिक वेतन था उनकी योग्यता से बहुत ज़्यादा हो गया था, लेकिन फिर उनके जो अफसर थे उनसे काम भी तरह तरह के लेने लगे और उनके अफसरों की इच्छा रहती थी कि वो आठ बजे दफ्तर आएँ और अपने कुछ और कर्मचारियों को बुला के सारा काम दस बजे तक निपटा लें और दस बजे तक उनकी जो फाइल थी उनके साहब के टेबल पे पहुँच जाए। अब इस बात के लिए उन्हें थोड़ा तकलीफ़ होती थी। वो कहते थे अपने अफसरों से कि हम तो आठ बजे आ जाएँगे, लेकिन मैं दूसरे लोगों को बाध्य नहीं करूँगा। लेकिन उनके अफसर जब उनकी ये बात नहीं माने तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। फिर उनके अफसर लोग उनसे इस्तीफ़ा वापस लेने के लिए बार बार इशारे करते और तब उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करें, सही कर रहे हैं या गलत। तो उन्होंने अपनी पत्नी से राय लिया और उनकी पत्नी ने कहा कि इस तरह से कर चाटना अच्छा नहीं है, इसलिए जो भी निर्णय आपने लिया वो सही है। तब उन्होंने आठ आने रोज़ तक की आमदनी से ही जीवन आगे चलाने का उनको आश्वासन दे दिया। वो दृढ़ संकल्प थे कि चलो हमारा घर खर्च किसी तरह से चलता रहेगा। उसके बाद उन्होंने सरस्वती की सेवा से हर महीने बीस रुपये और तीन रुपये डाक खर्च की आमदनी से प्राप्त कर लेते। उन्हें महीने में कुल तेईस तेईस रुपये मिलने लगे। उन्हें जब तेईस रुपये मिलने लगे तो उन्होंने सोचा पहले तो मुझे पंद्रह रुपये ही मिलते थे और उसी में मेरा खर्च चलता था, तेईस रुपये तो पहले से बहुत ज़्यादा हैं। उनके महावीर जी कहते हैं कि मेरे पिता ईस्ट इंडिया कंपनी में एक पलटन में सिपाही थे और वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। उन्हें थोड़ा बहुत हिंदी आती थी और कैथी भाषा। तो जब भी काम से, सिपाही काम से छुट्टी पाते थे तब वो हमेशा राम लक्ष्मण की पूजा किया करते, जिससे उनके साथी सिपाही जो थे उन्हें लक्ष्मण नाम से पुकारते थे। एक बार पलटन के लोग बागी हो गए, उसमें युद्ध छिड़ गया और तब अंग्रेज़ों ने उनके सैनिकों को तोप से उड़ा दिया। उनके पिता किसी तरह से अपनी जान बचाकर नदी में सतलुज नदी में कूद पड़े और बहुत उसकी धारा से बहते बहते एक जगह में वहाँ से सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर वो बेहोशी की अवस्था में पाए गए और उनके शरीर में शक्ति नहीं थी। तब उन्होंने क्या किया कि घास के तिनकों को चूस चूस कर शक्ति जुटाई और साधु का भेष बनाकर इधर उधर महीने भर भटकते रहे। और कुछ दिनों के बाद उन्होंने बल्लभ संप्रदाय के गोस्वामी जी के यहाँ नौकरी कर ली और जब वो ठीक हो गए तब उन्होंने ये सब छोड़ के अपने घर को चले आए। वो कहते हैं मेरे पितामह अलबत्ता संस्कृत के बहुत बड़े, यानी उनके दादाजी संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान और पंडित थे। वो बंगाल की छावनियों में स्थित पलटनों में पुराण सुनाया करते थे। उनकी एकत्र की हुई सैकड़ों उनके हाथ से लिखी गई जो किताबें थी उसको बेचकर उनकी दादी जो उनके पिता और चाचा का पालन पोषण किया करती थी।
और उनके जो चाचा थे, वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, उन्हें थोड़ा बहुत हिंदी और कैथी भाषा आती थी और लेकिन वो नए नए किस्से सुनाने में बहुत मशहूर थे। इसलिए रायबरेली के ज़िले ज़िले में दीन शाह गोरा ने उन्हें अपने यहाँ किस्से सुनाने की नौकरी दे दी। वो कह, महावीर जी कहते हैं कि मेरे नाना और मामा संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान थे और वो उनके पाठ बैठकर संस्कृत की, का ज्ञान लिया करते थे। कहते हैं, जब मैं झांसी में था तब तहसीली स्कूल के एक अध्यापक ने मुझे कोर्स की एक पुस्तक दिखाई, नाम था तृतीय रीडर। उसमें बहुत से गलतियाँ थी और उस अध्यापक ने कहा कि इसकी आप आलोचना करके इसे प्रकाशित करें। जब उन्होंने उस पुस्तक को पढ़ी तो देखे कि हाँ, इसमें तो सचमुच बहुत सारी गलतियाँ हैं और वो अध्यापक की शिकायत सही थी। फिर उन्होंने उसकी आलोचना लिखने के लिए और प्रकाशित करने का निश्चय किया। और इसी के लिए, इसी आलोचना को पढ़कर सरस्वती पत्रिका के संपादक ने उन्हें संपादन का कार्य दे दिया और उनकी सेवा से वो खुश हो गए और उन्हें स्वतंत्र रूप से काम करने की आज़ादी दे दी है। उनके काम में वो कभी भी हस्तक्षेप नहीं करते थे, न तो वो और न ही उनके आगे बच्चे भी उनके किसी भी काम में कोई हस्तक्षेप नहीं करते थे। आगे वो कहते हैं, इस समय कितनी ही महारानियाँ हिंदी का मतलब उस समय बहुत सारी पत्रिकाएँ ऐसी थी जो हिंदी का गौरव बढ़ा रही थी, लेकिन सरस्वती एक ऐसी पत्रिका थी जो कि साधारण लोगों के सेविका के काम करती थी, यानी कि उनकी रुचि के हिसाब से जो उनको कुछ फ़ायदा हो सके ऐसा वो छापते थे साधारण भाषा में। और कुछ लोग उनके पास भी आते थे कि ये मेरी मौसी की मरसिया छाप दो, कुछ लोग कहते थे कि मेरी स्पीच सभापति की छाप दो। उसके लिए उन्हें तरह तरह के प्रलोभन देते थे कि तुम्हें माला माल कर दूंगा, दुपट्टा बनारसी दुपट्टा पहनाऊंगा या पैर गाड़ी दे दी जाएगी, लेकिन वो इन सब प्रलोभनों से कभी उनके मन में लालच नहीं आती थी। और हमेशा वो सरस्वती में ऐसी चीज़ें लिखते थे जो कि पढ़ने वाले को लाभ हो। उनके रुचि का हमेशा ध्यान रखते थे, कभी भी वो लालच में आकर कोई उटपटांग चीज़ नहीं लिखते थे। इसलिए दिन प्रतिदिन सरस्वती पत्रिका को पढ़ने वाले पाठकों की संख्या बढ़ती गई। तो इस पाठ में बच्चों यही बताया गया है कि जो भी काम आप करिए उसमें ईमानदारी से करिए।